असलाम लेकोम वेलकम बेक तो मैं चैनल आज हैं मंगल का दिन सुबा का वक्त हैं मुझे कुछ चीजे चाहिए थी तो मैं जा रही हूँ स्टोर की दर हूँ तो सोच आप से बात करते हुए चलू आज है सनी डे मौसम है अच्छा और एक्चली दो तीन दिन से यहां पर बारि दूप निकलती है तो लोगों को भी अच्छा लग रही है यह जो इस्टोर है यह हमारे गर से पांच मिनिट की वाकिंग डिस्टैंस पर है तो मुझे कुछ चाहिए होता है तो मैं यहां से यह लेती हूँ यह मेरे लिए आसान रहता है यह जो मैं कोशिश कर रही हो कि कुकिंग के साथ आपके साथ कुछ शेर भी करूँ तो अगर आपको यह अच्छा लग रहा है तो आप मुझे कॉमेंट करके बथाएगा एक्शली मुझे व्लॉग बनाना शायद नहीं आ था लेकिन मैं आपके लिए कोशिश कर रही हूँ कि कुछ दि मैं पहुंच चुके हूँ स्टोर में एक्शली यह चोटा सा स्टोर है आप यहां से कप्लीट ग्रॉसरी तो नहीं कर सकते लेकिन रोजमरा के लिए जो जो चोटी-चोटी चीज़ें होती है तो वह ऐसे आपको मिल जाता है मुझे यहां से कुछ सबजिया चाहिए थी और दही मैंने लेना था अंडा लेना था यह स्पाइसेज जो यहां पर मिलते हैं यह बहुत फ्रेश होता है सलात के पत्ते यह मैंने लिया था और टेमाटर यहां से मुझे अंडे चाहिए थे वह मैंने लिया था और ज्यादा का नहीं तो कुछ चीज़े चाहिए थी वह मैंने लिया हैं मैं वापिस गर आ गई थी तो लिए मेरा यह बहुत मश्रूफ दिन था तो मैं सोची थी ऐसा कुछ बना लूँ जो आसानी से बन जाए और ज्यादा ठाइम बेना लगे तो मैंने का स्टीम रोस्ट बना लेती हूं रात के लिए इसके लिए मैंने चिकन पे कट लगाया है मैं इसके लिए मसाला बना रही हूं एक कब मैंने लिया था दही इसमें एक काने का चमचा मैंने डाला था लाल मिर्श पावडर एक काने का चमचा दनिया पावडर आदा चाय का चमचा इसमें मैंने डाला था गरम मसाला एक चाय अदरक फाउडर एक काने का चमचा लहसन पेस्त जीरा एक खाने का चमचा और ऐहा सब्स्यीं दो दाल चिली नमक भी आप डालेंगे हजब जाइका अब इस मसाले को आप चिकन पर अच्छी तहां से लगा कर मेरिनेट होने के लिए आप रख दें अच्छा चिकन को मेरिनेट करके मैंने रख दिया था मैं यहां पर आई हूँ मैंने किसी से मिलना था कोई खाम था मुझे यह लोग जो है एहतिजाज के लिए निकले हुए थे यह रास्ते में फूलों के एक दुखान थी फ्रेश फ्लार्स की जब मैं वहां से आ गई थी यह प्यास काट रही हूँ रोस्ट के लिए यह में खाल से इतना काफी होगा जब मैं आपको बताती हूँ कि आपने इससे फॉयल में कैसे रखना है आपने चिकन को फॉयल के उपर रखकर उसके उपर आपने प्यास के स्लाइस रखने है आप इस तरह से बना कर देख लें यह बहुत मज़े का बनता है रोस्ट स्टीम रोस्ट रहें अब फॉयल को आप चारू तरफ से बन कर देंगे यह जो मैंने मसाला थियार किया था इसमें मैंने ऑईल भी डाला था और जो है वो मैंने पांच खानी की चिमचे मैंने इसमें ऑई डाला था यह उस दिन मैंने लिया था मैंने आपको दिखाया भी था पानी उबल रहा था तो यह जो है मैंने रख दिया था अब आप जो है वो चिकन को इसके अंदर रख देंगे और इसको बंद कर देंगे साथ में मैं बासमतीर राइस बना रही थी रात के लिए जब मैं रोस्ट और इस तरहां की कोई चीज बना लेती तो सिंपल सा मैं चावज बनाती हूं उसके साथ यह मैंने जरा बरतनों की सेटिंग चेंज की ती आज तो इसमें भी मुझे टाइम लगा मैं आपको दिखा रही हूं यह शोकेश जा है वो मैंने अपने लिविंग रूम में रखा हूँ है स्टीम रोस्ट है वो मैंने इसको एक गंठे के लिए स्टीम दिया था स्टीम रोस्ट हमारा तयार है अकर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे तो लाइक कामेंट और सब्सक्राइब जरूर करें और आप मेरे वीडियो को शेर भी करें